बिश्मिल्ला रोहमान रोहीम, अस्सलाम उलेकुम विवर्ज, मैं हूँ एसान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चैनल ऐसान रियक्षन विद एसान मैं उमीद करता हूँ आप जहां भी होंगे, न्जुआए करते होंगे, मज़े में होंगे और फिट फार्ट होंगे विवर्ज बहुत ही इंपॉर्टट वीडियो है और ये वीडियो वाक़े ही देखने के काबिल है इसके उपर हम बात करेंगे मैं रियाक्शन भी देने जा रहा हूं कि किस तरह से बंगला देश को पाकिस्तान एक्सपोर्ट कर रहा है और बहुत बड़ी तादाद में एक्सपोर्ट कर रहा है और फिर उसके बदले में पाकिस्तान भी बंगला देट से इंपॉर्ट कर रहा है यानि दोनों देश किस तरह से export और इंपोर्ट कर रहे हैं और साथ यसाथ कितनी ज्यादा एक दूसरे से फाइदा भी उठा रहे हैं जो खाब था वो हकीकत धा रहा है जो एक ड्रीम था वो हकीकत में बदलता हुआ नजर आ रहा है किस तरह से पाकिस्तान जनाब अब एक्सपोर्ट कर रहा है वन बिलियन डालर की बंगला देश को और जनाब इसके साथ बंगला देश भी पाकिस्तान को एक्सपोर्ट कर रहा है यह पाकिस्तान भी इंपोर्ट कर रहा है ये वीडियो उसी के उपर है ये वीडियो देखते हैं फिर उसके उपर बात करेंगे और मेरी आप से ये रिक्वेस्ट एस वीडियो को आपने अन तक जरूर देख रहा है वीडियो के तरफ बढ़ते हैं अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल एहसान रियाक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को करें जल्दी से सब्सक्राइब और बैल आइकन भी प्रेस कर दें ताके आने वाले वीडियो के नोटिफकेशन आपको बकायदग और अन्नोतमो ड्रुतो बर्दुन्चिल बाजर एकन भांगलादेश संस्लिष्टरा बलछेन गतो अर्थबचरेर प्रवित्दिर्हार अभ्वत थाकले चलोमान अर्थबचर स्याशे पाकिस्ताने पर्णो रफ्तानी बिलियोन डोलारे बाजरे पर्णोतो हबे देश नाकी पाकिस्तान ता जानाबो आजकेर एई विडियो ते चलोन शुरू करा जाग उत्पादन मोखी पर्णनेर काचामान उत्पादुक द्याशीशेबे पाकेस्तानी तूला शुता ओ कापरे चाहिदर रोय छे बांगलादेशेर खाच संस्किस्टो ब्यबशाइदर काछे विश्ये तोयरी पोसाक शर्बरहौ कारी दितियो ब्रिहोत्तमों देसीशेबे बांगलादेशी ब्हभशाइडा बिपूल पुरीमान काचामा लामदानी करें पाकिस्तान थेके अनेक समय तोईरी पुषाकेर बोईशीक ट्यतादेर चाही दो थाके पाकिस्तान थेके काचामा लामदानीर। ओ अस्रो पाचार सरंजमेर बरो बाजार ओरे चे बांगलादेशे। पुषाकेर तत्थनो जै एर परे आचे चीन जुक्त राज्यो शीर्षो दशेर बाकी देश गुलू होलो। संग्जुक्त आरोब आमिरात, जार्मानी, नेधरलेंड्स, आफगानिस्तान, स्पेन, इतली और बांगलादेश। संग्जुक्त आरोब आमिरात, जार्मानी, नेधरलेंड्स, आफगानिस्तान, स्पेन, इतली और बांगलादेश। संग्जुक्त आरोब आमिरात, जार्मानी, नेधरलेंड्स, आफगानिस्तान, स्पेन, इतली और बांगलादेश। पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी मार्किट बन गई है, अब बंगलादेश जनाब इंपोर्ट कर रहा है पाकिस्तान से, तो देखें ये कितनी बड़ी बात है और कितनी बंगलादेश के लिए भी और बंगलादेश पिर उसके बदले में जनाब पाकिस्तान को भी एक्स इस तरह से ये काम अब चर रहा है और आपको पता है कि पाकिस्तान में जैसे ही वो इंपोर्ट करता है कौटन को पहले वो लेता था इंडिया से लेकिन पाकिस्तान से उसको बहुत ज्यादा चीप रेट पे मिल जाता है सारी चीजें सस्ती मिल जाती है लाइक कौटन और अब वो जनाब पाकिस्तान से कर रहा है और पाकिस्तान जनाब वन बिलियन डालर के करीब जनाब ये इतनी बड़ी एक्सपोर्ट कर रहा है बंगला देश को और बंगला देश पाकिस्तान को उसके बदले में एक्सपोर्ट कर रहा है टेकस्टाइल और परो टेकस्पोर्ट जाद और जिस तरह से आपने इस वीडियो में देखा बताया गया किस तरह से पाकिस्तान भी बड़े लेवल के उपर एक्सपोर्ट कर रहा है बंगला देश को और पाकिस्तान भी बंगला देश से इंपोर्ट कर रहा है तो मेरे ख्याल में यह इसी तरह अगर सिलसला चलता रहा तो दोनों देशों के लिए बड़ी खबर है, सकसेस है, कामियाबी है और पाकिस्तान इसलिए भी इंपोर्ट करता है बंगलादेश से क्योंकि पाकिस्तान को जो आपको पता है कि लेबर है जो बंगलादेश में वो इतनी कॉस्टली नहीं है वो बड़ी ही चीप रेट के उपर और बड़े सस्ता पड़ता है पाकिस्तान को अगर वो इंपोर्ट करता है टेक्स्टाइल क्या कोई भी प्रोड़क्स बंगला देश से तो यही वज़ा है कि पाकिस्तान के लिए भी ठीक है और उधर बंगला देश के लिए पाकिस्तान भी बहुत ज़्यादा बेहतर कंट्री थाबत हो रहा है तो दोनों मुलक आपस में इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कर रहे हैं जिससे दोनों देशों को बहुत ज़्यादा फैदा हो रहा है लेकिन आग लगी हुई है इंडिया के सीने पर बड़ा परेशान है क्यों ये दोनों देश आपस में इस तरह से इंपोर्ट एक्सपोर्ट बड़े लेवल पर कर रहे है और इसके साथ साथ मियानमार और दिगर जो कंट्रीज हैं और दोनों ही जो उनकोची सूटेबल है उनके लिए फाइदा मंद है थाबत हो रही है वो एक दूसरे के साथ इंपोर्ट भी कर रहे हैं और साथ साथ एक स्पोर्ट भी कर रहे है मिलती है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज